chawal बनाना किसे नहीं आता, अर्थात सभी को आता है, क्योंकि chawal घर पे डेली बनता है और हम सभी लोग बना लेते हैं। लेकिन जो हमारे बिगनर्स होते हैं वो कभी-कभी kitchen में जाते हैं और उनको अच्छी तरीके से खाना बनाना नहीं आता है। तो अगर वो भी हमारे इस वीडियो को देखकर बनाएंगे या जो रोज़ बनाते हैं वो भी इस वीडियो को देखेंगे तो उनका chawal एकदम परफेक्ट बनेगा, एकदम खिला खिला बनेगा, क्योंकि इस chawal में हम डाल रहे हैं एक सीक्रेट चीज़, इसकी वजह से ये chawal हमारा बहुत ही परफेक्ट और खिला खिला बनेगा। तो चलिए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए लिया है हमने एक कटोरी बासमती Rice. तो आप नॉर्मल chawal भी ले सकते हैं, इसी प्रोसेस से वो भी बनेगा, लेकिन आज हम बासमती chawal को बनाने जा रहे हैं। तो घर में किसी भी कटोरी या कप को सेट कर लीजिए, उसी से आप एक कटोरी chawal ले लीजिए। तो इस chawal को हमने धुल के आधा घंटा पहले पानी में डाल के भिगो के रख दिया था। ये काम करना बहुत ज़रूरी है इस chawal के लिए। भिगो के रख देंगे तो ये आपका chawal बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो बस आधा घंटे ही आपको भिगोना है और ये अच्छे से भीग चुका है। तो अब इसका हम पानी निकाल देते हैं। तो हमने पानी निकाल दिया है और ये सारा chawal एक cooker में डाल देंगे। तो एक ज़रूरी बात, chawal की नाप जितनी हमने ली है उसका डेढ़ गुना हम पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से हमने chawal लिया था उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी हम पानी डाल देंगे। तो आप इसके लिए किसी भी कटोरी कप जिससे आप chawal नाप रहे हैं उसी से आप पानी को भी नाप के डाल दीजिए, डेढ़ गुना पानी डाल दीजिए। पानी डाल दिया है और अब इसमें डालेंगे हम एक टीस्पून जितना देसी घी। तो हाँ गाइज़, यहाँ पर देसी घी डालिए, आप देसी घी की जगह आप ऑयल भी डाल सकते हैं। तो यही हमारी सीक्रेट चीज़ है, इसको डाल के आप बनाइए, आपका chawal बहुत खिला खिला बनेगा। इसकी जगह पे नींबू का रस या नमक भी डाला जाता है, लेकिन आपको कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, बस खाली घी ही डाल दीजिए, आपका chawal बहुत ही टेस्टी बनेगा। दूसरी चीज़, cooker का जो ढक्कन है इसमें हम अंदर की तरफ घी लगा देते हैं। घी लगाने से क्या होगा, जो cooker से पानी निकलने लगता है वो पानी बाहर नहीं निकलेगा। तो आप दाल बनाइए, सब्जी बनाइए, कोई भी चीज़ बनाइए, आप इस तरह से घी लगा करके फिर बनाइए, फिर देखिए आपका जो cooker के अंदर से जो पानी निकलता है सीटी आने के बाद वो बिल्कुल नहीं निकलेगा। तो अब इसको हमने गैस पे चढ़ा दिया है और इसमें एक सीटी आ जाने देते हैं। तो गाइज़ एक सीटी आ चुकी है और अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर देते हैं और धीमी होने के बाद इसमें हम एक सीटी और लगा देंगे।
और देखिए दूसरी सीटी भी आ चुकी है और गैस की फ्लेम को हमने तुरंत ही बंद कर दिया है। और ठंडा हो जाने के बाद हमने इसको खोला है। तो आप देख सकते हैं इस कुकर को कि इसमें बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं आया है और ये ढक्कन एकदम साफ-साफ है। तो कुकर को देखिए हमने खोल दिया है और देखिए चावल एकदम खिला खिला बना है। तो अगली टिप्स हमारी ये है कि जब आप चावल को चलाएं तो कलछी में थोड़ा सा पानी लगा लें, यानी कलछुल जो है आपकी उसको गीला कर लें, तो इससे जो कलछुल में चावल चिपक जाता है वो नहीं चिपकेगा। तो इस टिप्स को अपना के आप ज़रूर देखिएगा, आपका चावल बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खिला खिला सा बनेगा। इसका एक एक दाना एकदम अलग रहेगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा चावल जो है वो बहुत ही खिला खिला, बहुत ही बढ़िया बना है। और आप इस चावल को किसी भी दाल के साथ में, सब्जी के साथ में खा सकते हैं। इससे पहले भी हमने बहुत सारी सब्जी की रेसिपी आपके साथ शेयर की है और अभी हमने दाल की रेसिपी भी शेयर की है। उस दाल में हमने बहुत सारे टिप्स बताए हैं बनाने के लिए। तो आप दाल की रेसिपी जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो गाइज़ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए ईट हेल्दी, थिंक हेल्दी।